नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, आइए जानते हैं ख़राब से ख़राब लीवर को सही करने के दस रुपये के उपाय के बारे में। ये बेहद ही कारगर होगा आप सभी के लिए। लीवर में किसी भी तरह की परेशानी है तो दवाओं के साथ इन देशी चीज़ों का भी सेवन करें, इससे लीवर पूरी तरह से ठीक हो जाएगा। जी हाँ, आंवले की सब्जी। जी हाँ, हेपेटाइटिस में व्यक्ति का लीवर यानी कि यकृत ठोस हो जाता है, जिससे पेट संबंधी कई परेशानियां होने लगती हैं। इससे बचने के लिए आंवले की सब्जी रामबाण इलाज मानी जाती है। आंवले के टुकड़े में काली मिर्च, धनिया एवं हल्का सेंधा नमक मिलाकर सब्जी बनाएं और फिर खाएं। इस सब्जी से लीवर की कठोरता एवं सूजन में लाभ मिलता है। गिलोय है असरकारक। जी हाँ, गिलोय स्वास्थ्य के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद माना जाता है। अगर लीवर से संबंधित किसी तरह की समस्या है तो नियमित तौर पर रोज़ाना 15 मिलीलीटर ताज़ा गिलोय के रस में 20 से 25 किशमिश कूट कर मिला करके पिएं। इससे लीवर संबंधी बीमारियां ठीक हो जाएंगी। साथ ही पेट में जलन की समस्या भी नहीं होगी आपको, अगर पहले से है तो उससे राहत मिल जाएगी। पत्तों का रस, जी हाँ, अगर हेपेटाइटिस की समस्या या हेपेटाइटिस की वजह से लीवर में खराबी पैदा हो गई है तो मूली के पत्ते, चुकंदर के पत्ते एवं पालक के पत्तों को तीनों को 250 ग्राम मात्रा में या मेथी के पत्तों का जूस लें और फिर इसमें 50 ग्राम चीनी एवं एक चम्मच काला नमक मिला करके पिएं। इससे हेपेटाइटिस की बीमारी ठीक हो जाएगी, साथ ही लीवर भी स्वस्थ रहेगा। इससे खून की कमी भी दूर होती है। जी हाँ, इसके अलावा इलायची एवं सौंठ का प्रयोग करें। अगर आसपास के मार्केट में ये पत्ते नहीं मिलते हैं तो घर में मौजूद कुटकी, चिरायता, सौंफ, इलायची एवं सौंठ का इस्तेमाल करें। इन चीज़ों की एक एक चौथाई चम्मच समान मात्रा में लेकर के दो चम्मच पानी मिलाएं आप इसमें, फिर इसे हल्का गुनगुना करके पी लें। इससे भी लीवर से जुड़ी परेशानियां ठीक हो जाती हैं। इसके अलावा प्रोटीन डाइट लें। जी हाँ, शरीर का सबसे अधिक क्रियाशील हिस्सा लीवर है। जी हाँ, हेपेटाइटिस इसी हिस्से को नुकसान पहुंचाता है। हेपेटाइटिस से बचने के लिए रोग प्रतिरोधी तंत्र को मजबूत रखना जरूरी होता है। इसके लिए प्रोटीन एवं विटामिन युक्त चीज़ें जैसे दालें, सोयाबीन, दूध एवं दूध से निर्मित पदार्थ, हरी सब्जियां, फल एवं सूखे मेवे इत्यादि को डाइट में शामिल करना चाहिए। शाकाहारी भोजन लें एवं नियमित व्यायाम करें, आपके लिए फ़ायदेमंद होगा। जी हाँ दोस्तों, इन बातों का ख्याल रख करके आप अपने आप को स्वस्थ रख सकते हैं और परेशानियों से बचा सकते हैं। इसीलिए आज की ये जानकारी आप सभी के लिए थी कि अगर आपका लीवर ख़राब हो गया है तो आप कैसे उसको सुरक्षित कर सकते हैं। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।